Hello everyone, welcome to my YouTube channel Solah Sringaar. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ खीरा के स्क्रब बनाने की विधि को शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर हमने ले लिया है थोड़ा सा खीरा, जो कि हमने इसे कस के रखा है। और खीरा त्वचा के लिए काफ़ी अच्छा होता है। खीरा त्वचा को स्वस्थ रखता है और अगर आप खीरा खाती हैं और साथ ही अपने स्किन पर भी इसका यूज़ करती हैं तो यह आपके स्किन को बहुत ही ज़्यादा अच्छा रखेगा, क्योंकि इसमें विटामिन ए, सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो त्वचा को मॉइस्चराइज भी करता है। और यहाँ पर हम एक चम्मच चीनी ले रहे हैं और इसमें मैं इसे अच्छे से मिला दे रही हूँ। इसे इस तरह से मिक्स करने के बाद इसे जहाँ जहाँ पर आपके चेहरे पर White heads या फिर Black heads हैं तो वहाँ पर आपको इसे रब करना, एकदम हल्के हाथों से इसे रब करना होगा। तो इस तरह से मिक्स कर लिया है मैंने। खीरा में एस्ट्रिजेंट गुण होते हैं और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं जो एक्ने को ठीक करने में मदद करता है। तो ऐसा अगर आप करती हैं, जैसे यहाँ पर लिप्स के नीचे में और नाक के अगल-बगल Black heads, White heads हो जाते हैं, तो फिर आप अगर इस स्क्रब का यूज़ करती हैं, इस तरह से देखिए यहाँ पर इसे हल्के हल्के हाथों से लगाना है। तो इस तरह से आप जहाँ पर आपको सनबर्न ये है या फिर White heads है, Black heads है, या सनबर्न को भी ठीक करता है और White heads, Black heads को ये हटा देगा। तो ऐसा अगर आप सप्ताह में एक दिन करती हैं तो आपके स्किन वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। तो इस तरह से आपको लगाकर कुछ देर के लिए रहने देना है। पंद्रह से बीस मिनट तक आप इसे रहने देंगे अपने चेहरे पर और उसके बाद आप इसे नॉर्मल वाटर से धो लीजिएगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को हिट कीजिए। आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।